नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Smartstock Traders मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, हम लोगों ने एक मिशन लिया था कि एक लाख रुपया पंद्रह साल मात्र छत्तीस परसेंट को हम एक करोड़ बना देंगे। लोग तो sharemarket में हर साल पैसा डबल कर रहे हैं, क्योंकि हम ETF में बहुत सेफली राइड कर रहे हैं, बहुत सेफली हम लोग ट्रेड कर रहे हैं, इसीलिए हम सिर्फ छत्तीस परसेंट का टारगेट लेके चलेंगे और उसको एक लाख रुपए को एक करोड़ हम बना देंगे। आज से पंद्रह साल बाद अभी आप जो भी काम कर रहे हैं, इंजीनियर हैं, डॉक्टर हैं, लॉयर हैं, दुकानदार हैं, या छोटे-मोटे प्राइवेट जॉब में हैं, या स्कूल के टीचर हैं, आज से पंद्रह साल बाद आराम से लैपटॉप खोल करके आप अपने घर में एक करोड़ रुपए से ETF में ट्रेडिंग कर रहे होंगे और साल का छत्तीस लाख रुपया कमा रहे होंगे, अगर आपने कर दिया तो। महीने का तीन लाख रुपया, ठीक है, साल का छत्तीस लाख रुपया आप कमा रहे होंगे। बस आपको एक लाख को पंद्रह सालों में एक करोड़ बनाना है मात्र छत्तीस परसेंट के सी ए जी आर के साथ, जो कि बहुत आसान है, एकदम सिंपल है। बस बशर्ता ये कि sharemarket मार्केट में आप आने के बाद में कॉल पुट की तरफ ना भागें, ऑप्शंस की तरफ ना जाएं, फ्यूचर की तरफ ना जाएं, Intraday के लालच में ना पड़ें, सिर्फ सिर्फ ETF में। और तो और मैंने कुछ चुनिंदा शेयर भी ऐड कर दिए हैं आपके लिए, ठीक है, जो भारी भरकम शेयर है, जिससे कि Nifty या banknifty को कॉल पुट में उठाया गिराया जाता है, सिर्फ वही शेयर मैंने ऐड किए हैं। स्टेट बैंक है, एचडीएफसी बैंक है, आईसीआईसीआई बैंक है, इन्फोसिस है और रिलायंस है। बस ये पांच शेयर, इनमें आप ट्रेड कीजिए ETF के साथ साथ, ठीक है। डिलीवरी में माल उठाइए, धीरे धीरे माल इकट्ठा कीजिए, स्ट्रैटेजी को फॉलो कीजिए। मेरी बहुत सारी स्ट्रेटजीज दी हुई हैं और कोई नई स्ट्रेटजी आएगी वो भी मैं अपलोड करते रहूँगा। और अगर किसी को मेरा छोटा सा ETF का ट्रेडिंग कोर्स ज्वाइन करना है, बहुत प्यारा सा कोर्स है जो कि आपका आराम से छत्तीस परसेंट का सी ए जी आर मीट करवा देगा साल में, तो नीचे नंबर दिए गए नंबर पे आप व्हाट्सअप करके इंक्वायरी भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बाजार को शुरू करते हैं। आज का क्या बाजार का क्या स्थिति था उसको देखते हैं, कहाँ अपॉर्चुनिटीज थी वो हम लोग चेक कर लेते हैं एक बार, और क्या हम बाजार में आज मैंने किया मैं वो भी आपको बताऊंगा। तो आज जो दोस्तों Nifty था वो अठारह हजार का जो उसका रेजिस्टेंस था उसको ब्रेक किया है। बहुत दिनों के बाद 18,000 के पार Nifty ने आज अपनी क्लोजिंग दी है। सेंसेक्स ने 61,000 का क्लोजिंग दिया है, ठीक है। आधा परसेंट का Nifty ने गेन किया है, पॉइंट फोर एट परसेंट का गेनिंग हुआ है। सेंसेक्स में पॉइंट फोर जीरो परसेंट का गेन हुआ है, ठीक है। काफ़ी दिनों के बाद Nifty ने 18,000 को पार किया है। जो मैक्सिमम आज जो गिरावटें हुई, अगर हम गिरावटों की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा गिरावटें, गिरावटें सिर्फ दो मेटल्स में देखी गई, कमोडिटीज जिसको हम बोलते हैं, सिल्वर बीज में हुई है, माइनस वन पॉइंट वन सिक्स की गिरावट है, एक परसेंट से ज़्यादा टूटा है, और एक goldbees में गिरावट हुई है, goldbees minus one point two nine percent, दोनों में एक एक परसेंट से ज़्यादा की आज गिरावट थी, ठीक है। बिलो फोर्टी आरएसआई की अगर हम बात कर लें एक बार कि बिलो फोर्टी किस किस का आरएसआई था, तो क्विकली हम लोग चेक कर लेते हैं। आरएसआई का मैंने लगाया हुआ है, bankbees का फोर्टी नाइन, बिलो फोर्टी नहीं है, Niftybees का भी नहीं है, फिफ्टी फोर है, मिड वन फिफ्टी जो है उसका भी फोर्टी थ्री है। juniorbees नाम नोट कर लीजिए, juniorbees का है थर्टी है, juniorbees का नाम नोट कर लीजिए। juniorbees के बाद में जिसको आप कल परचेज कर सकते हैं, एमओएम नहीं है, आईसीआईसीआई एनबी ट्वेंटी नहीं है, goldbees नहीं है, कंज्यूम बीज नहीं है, आईसीआईसीआई लो वॉल्यूम भी नहीं है, आईटी बीज भी नहीं है, सिक्सटी टू का आरएसआई है, एमओएन हंड्रेड नहीं है, आईसीआईसीआई बैंक भी नहीं है, एचडीएफसी बैंक नहीं है, स्टेट बैंक juniorbees पहला नाम है, दूसरा नाम है स्टेट बैंक। स्टेट बैंक का आज का आरएसआई thirty nine point two six का है, अच्छा खासा गिरावट है अगर आप देखेंगे तो स्टेट बैंक में। तो डिलीवरी में इसको आप उठा सकते हैं, लेकिन पैसों को दस भागों में तोड़ के रखिएगा कम से कम, ठीक है। जैसा कि मैं हमेशा बोलता हूं, एक बार में सारा पैसा नहीं लगाना है, बहुत सेफ है, लेकिन फिर भी हम लोग स्ट्रेटेजिकली ट्रेडिंग करते हैं, ठीक है। तो टेंथ पार्ट ही पैसा का लगाना है, पूरा पैसा एक बार में नहीं लगाना है। इन्फोसिस नहीं है, रिलायंस नहीं है, ऑटोबीज नहीं है, सिल्वर बीज, सिल्वर बीज भी थर्टी सेवन का है। सिल्वर बीज ने कुछ दिन पहले अपना ईयर हाई के आसपास टच किया था, फिर से अभी गिरावट हुई है और थर्टी सेवन के आरएसआई पे चल रहा है। तो अभी आप सिल्वर बीज भी कल परचेज कर सकते हैं। सिल्वर बीज मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप परचेज कीजिए, मैं सिर्फ आपको राय दे रहा हूँ, ठीक है। और बाकी आप अपना डिसीजन अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ के ही लीजिएगा।
फार्मा बीज, फार्मा बीज जो है, फार्मा बीज का भी आरएसआई गिरा हुआ है, 38.69 का आरएसआई है। तो दोस्तों ये चार टोटल निकल के आए हैं, बाकी का मैं चेक कर लेता हूँ, मैंने चेक किया हुआ है। एमएफएस का भी नहीं है, सीपीएसई का भी नहीं है और पीएसयू bankbees का 40 पॉइंट समथिंग है, तो इसको छोड़ देते हैं हम लोग। टोटल जो है चार का निकल के आया है, juniorbees, state bank, silver बीज और फार्मा बीज। ये चारों को आप लॉट वाइज परचेज कर सकते हैं। 40 के नीचे आरएसआई है चारों का, कल भी उम्मीद है कि 40 के नीचे ही खुलेगा और इसमें अच्छी Opportunity है। मैं अगर अपने होल्डिंग्स की बात करूं आज की, तो मैं आपको शेयर कर देता हूं जरा सा। ये मेरी होल्डिंग्स हैं, bankbees, consume bees, H D F C bank, I C C bank, I C C N V twenty, Infosys, I T B, juniorbees, मेफेंग, ये सब सोना है दोस्तों। M O M, M O N, ठीक है, इसको मैं गोल्ड से कम नहीं देखता हूँ। स्ट्रैटेजी चल रही है, सब में अलग अलग स्ट्रैटेजीज हैं। कुछ में मंथली Regular Income Strategy है, कुछ में आरएसआई वाली स्ट्रैटेजी है, कुछ में डेली वाली भी स्ट्रैटेजी है। तो देख लीजिए, इसको बेहतरीन तरीकों से एवरेज किया गया है और अभी सत्रह सौ रुपये का प्रॉफिट चल रहा है, तीन लाख पे सत्रह सौ का प्रॉफिट चल रहा है, जिसमें कि आज दो प्रॉफिट मैंने बुक किया है। मैं आपको शो कर दे रहा हूं आज मैंने कौन-कौन से प्रॉफिट बुक किए हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, रिलायंस, रिलायंस में देखिए जीरो हो गया। आज मैंने परसेंटेज में हम लोग बात करते हैं 4.81%, मतलब 5% के आसपास मैंने इसमें रिलायंस में आज प्रॉफिट बुक किया है। आप क्लियरली यहाँ पे देख सकते हैं 4.81%, ठीक है, 5% यहाँ पे मैंने प्रॉफिट बुक किया है। फिर मैंने मैफेंग में भी प्रॉफिट बुक किया है। मैफेंग में परसेंटेज देखें तो मात्र 2.10 पे ही मैंने कर लिया, ठीक है। थोड़ा सा पैसों का शॉर्टेज पड़ रहा था, इसलिए 2.10 पे मैंने, मुझे करना पड़ा, तो मैंने इसमें एग्जिट ले लिया है, ठीक है। उसमें भी अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा 2.10 में। बाकी अगर देखते हैं तो देखिए अब अब 2% चल रहा है एचडीएफसी बैंक में, आईसीआईसीआई बैंक में भी चल रहा है, मैंने नहीं किया एग्जिट यहाँ पे। बाकी ऑलमोस्ट सारे प्रॉफिट में हैं, जो लॉस में एकदम नेग्लिजिबल लॉस में है। ये देखिए यहाँ पे नौ सौ इक्कीस रुपये का प्रॉफिट है, चार सौ इक्यानवे रुपये का प्रॉफिट है, 921 का Nifty में है, एसबीआई के Nifty में, एम ओ एम हंड्रेड में चार सौ इक्यानवे का है, ठीक है, चार सौ रुपये का प्रॉफिट bankbees में भी है।
और उसके बाद अगर पोजीशंस की बात करते हैं तो जैसा मैंने आपको बताया है अभी, मैंने कुछ पोजीशंस बनाई है अलग अलग स्ट्रेटेजी के तहत। तो सीपीएसई मैंने बनाई, goldbees क्योंकि गिरा हुआ था तो ये रेड वाली स्ट्रेटेजी चल रही है, मैंने इसमें बनाई। एचडीएफसी बैंक में मैंने परचेज किया। फार्मा बीज और juniorbees, ये मैं कुछ दिनों से बोल रहा हूँ, आप लोग लेके रख सकते हैं। ये ईयर लो के आसपास चल रहे हैं दोनों, ठीक है। अच्छा खासा गिरावट है juniorbees में, फार्मा बीज ईयर लो के आसपास चल रहा है, तो थोड़ा लंबे समय के लिए इसको होल्ड किया जा सकता है लेकर के। और मैंने सिल्वर बीज में पोजीशन बनाई है। मैंने अपनी पहले भी वीडियो जो बनाई थी उसमें मैंने आपको क्लियरली बोला था कि आप फार्मा बीज और आप juniorbees को कंसीडर कर सकते हैं थोड़े लंबे समय के लिए। अभी स्टेट बैंक भी थोड़ा सा लंबे समय के लिए किया जा सकता है, थोड़ी इसमें अच्छी गिरावट है। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ स्टेट बैंक का ग्राफ। स्टेट बैंक का ग्राफ अभी खुल रहा है, तो इसमें भी थोड़ा सा हम लोग एक पोजीशन बना सकते हैं, पूरा पैसा एक बार में नहीं डालना है। ये देखिए गिरावट स्टेट बैंक की, ठीक है, 39 बिलो 40 आरएसआई भी है और ये छः सौ पच्चीस रुपये से गिर के पाँच सौ बयालीस रुपये पे कंसोलिडेट कर रहा है, ठीक है, पाँच सौ बयालीस रुपये पे कंसोलिडेट कर रहा है 625 से गिर के। तो एक अच्छी खासी गिरावट है, लेकिन मैं फिर मना करूंगा कि पूरा पैसा नहीं डालना है, बस वन टेंथ पार्ट डालना है पैसों का और वेट करना है, क्योंकि हम लोग डिलीवरी में धीरे धीरे एवरेज करते हैं अच्छे ETF और अच्छे शेयर्स को। तो दोस्तों ये था पूरा आज का बाज़ार। मैं आशा करता हूं कि आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा, और अगर नया सीखने को मिला है तो एक कमेंट ज़रूर करते जाइएगा नीचे जाते जाते। मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर दीजिएगा। और अगर किसी व्यूअर को मेरा ETF का ट्रेडिंग कोर्स करना है तो मुझे इस नंबर पे व्हाट्सअप करके आप इंक्वायरी कर सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों अगले किसी नॉलेजफुल वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care.